आप में से जितने भी लोगों ने dragon fruit ट्राई किया है, प्लीज़ जल्दी जल्दी कमेंट करके मुझे बताइए कि हाँ आपने ट्राई किया है। और dragon fruit जिसने भी ट्राई किया है उसको पता ही होगा कि इसका टेस्ट कैसा होता है। ये एकदम टेस्टलेस होता है, इसमें माइनर सा स्वीट टेस्ट आता है और थोड़ा सा खट्टा खट्टा टेस्ट आता है, बाकी इसका कोई टेस्ट नहीं है। तो ये एकदम टेस्टलेस फ्रूट है, लेकिन ये सेहत के लिए अच्छा होता है। तो आज इसको थोड़ा सा टेस्टी बनाएंगे। तो आज मैं बना रही हूँ dragon fruit से dragon fruit jam. तो dragon fruit jam बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है एक dragon fruit और उसके मैंने छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं और एक पैन के अंदर मैंने उसको डाल दिया है और उसके अंदर ऐड किया है दो से ढाई चम्मच शुगर और उसको पकाने के लिए मैंने रख दिया है। इसको हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाना है, एकदम स्लो फ्लेम पे पकाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये फटाफट से बन जाता है। और अब ये ऑलमोस्ट बन चुका है, तो मैंने लास्ट में इसके अंदर ऐड किया है वन टेबल स्पून नींबू का रस और इसको फिर से मैं चलाऊंगी। और ये देखिए हमारा जैम एकदम रेडी है। तो इतना ठीक होने तक उसको हमें पकाना है और ये हमारा जैम बनके एकदम रेडी है। तो इसको हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और ठीक हो जाएगा। तो ये देखिए एकदम ठंडा हो चुका है और अब इसको एक एयर टाइट कंटेनर में हम भर देंगे और अब इसको हम फ्रिज में स्टोर कर देंगे। तो फ्रीज़ में ये 10 से 12 दिन तक बहुत ही अच्छे से चलेगा, इसको कुछ नहीं होगा। आप 10 से 12 दिन तक इसको आराम से खा सकते हो। इसको आप ब्रेड, रोटी, पराठा किसी पे भी लगा के खा सकते हो और टेस्ट में बहुत ही अच्छा लगता है। तो नॉर्मल dragon fruit खाने से बेटर है कि इसका जैम बना दिया जाए और इसको खाया जाए, क्योंकि ऐसे तो ये अच्छा नहीं लगेगा और इस तरह जैम के फॉर्म में ये बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर अच्छी लगी हो तो please like भी कीजिए एंड चैनल पर नए तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।